इस्राइल हिजबुल्ला की जंग में यमन का हूती, सीरिया और इराग के प्रतिरोधी समू इस लडाई में कूत पड़े हैं लेकिन इस्राइल की इस जंग को लेकर एक खूफिया रणनेती है जिसे पूरे मिडिलीस्ट का समी करण बदल सकता है दरसल मिडिलीस्ट में इरान ने इस्राइल के लिए एक जाल बिचाया है जिसमें तेलवीव बुरी तरब हस चुका है लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल की ये चाल काम्याब हो रही है क्योंकि लेबनान में इरानी दूतावास ने कहा कि आईडियाफ ने बेरूत में जो हमला किया है वो गेम चेंजिंग उकसावा है जिसका नतीज़ा इस्राइल को भूगतना पड़ेगा एक बार फिर से इस्राइल ने घनी आबादी वाले इंगलाकों में खोनी नरसंगार करके अपनी जूटे तरकों को न्यायोचित ठहराने की कोशिश की है इसमें कोई शक नहीं है कि यह निंदनी या अप्राध और लापरवा व्यवहार एक कमभीर वृद्धी का प्रतिनिधित्व करता है जो खेल के नियमों को बदलता है और इसके अप्राधी को उचित रूप से डंडित और अनुशासित किया जाएगा वहीं हिजबुल्ला ने इन हमलों को लेकर कहा कि बेरूत के दक्षणी उपनगरों में नागरिक भावनों में हत्यारों या हत्यारों के भंडार की मौझूद्गी के बारे में इसराइली कबजे के जूटे दावों का खंडन करता है आपको बता दे कि आईडियाफ ने 27 सितंबर 2024 को लेबनान में 30 से जादा हवाई हमले किये थे जिन में से अभी तक 700 लोगों की जान चली गई जबकि 3000 से जादा घायल हुने हैं वहीं इरान के विदेश मंतरी ने इसराइल के पीम बेंजामिन नतन्याहू को दो टूक कह दिया है इरान के विदेश मंतरी अब्वास अराक्ची ने कहा हम इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नितन्याहू की घ्रिणे धंकियों की तीखी निंदा करते हैं जिनोंने संयुक्त राश्ट्र के संबोधन में चेतावनी दी थी कि उनका देश इरान पर हमला करने में सक्षम है ये अतिहासिक शर्म की बात है कि हाई प्रोफाइल हत्यारा संयुक्त राश्ट्र में आने और अपने घ्रिणे जूत और अन्य राज्जियों पर आक्रमण करने और अधिक लोगों को मारने की अपमान जनक धंकियों के साथ महासभा को जहर देने की हिम्मत करता है आपको बता दे कि इरान के इस बयान से पहले इस्राइली पीम बेंजमीन नेतन्याहू से युक्त राश्ट को संबोधित करने कहे थी जहां पर उन्होंने खुले तोर पर इरान पर हमले की धंकी दी थी। लेकिन बड़ी बात ये है कि इरान अभी तक सीधे तोर पर इस यूद में शामिल नहीं हुआ है। वो परदे के पीछे से हिजबुल्ला, हूती, इराक और सुधिया के प्रतिरोधियों को हत्यार और गोला वारूत सप्लाई कर रहा है और उन्हीं हत्यारों के बल पर ये चोकड़ी इसराहल पर हावी हो रही है।